दोस्तो अगर आप अपना WhatsApp अकाउंट हमेशा के लिए डिलिट करना चाहते हैं अगर कोई आपके नंबर से सर्च करेगा आपका अकाउंट तो तब भी सर्च में नहीं जाएगा अगर आप इस तरीके से अपना अकाउंट डिलिट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे आज की इस वीडियो में दोस्तो आपको completely process बताऊंगा तो वीडियो को end तक देखना वीडियो को बिल्कुल भी इसकी मत करना तो चले दोस्तो बिना time waste करते हैं वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तो आपको WhatsApp को open कर लेना है क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे option आ जाएंगे लेकिन आपको सबसे उपर ही ये देखे ये मिल जाएगा अकाउंट का option तो आपको यहीं किलिक कर देना है जैसे ही आप यहापर किलिक करेंगे तो यहापर दोस्तो आपको delete my account का option मिल जाएगा यह देखिए सबसे नीचे यहां पर मिल रहा है ना आपको delete my account ठीक है तो आपको यहीं click कर देना है जैसे ही आप यहां पर click करेंगे तो आपको यहां पर दोस्तों दो option मिलेंगे ठीक है यहां पर आपको मिल रहा है change number अगर आप अपने account का number change करना चाहते हो तो simply change number पर click करेंगे और यहां से अपना number change कर लेंगे लेकिन दोस्तों अगर आप delete करना चाहते हैं हम ऐसा के लिए permanently तो यहां पर यह देखिए यहां पर phone number डालने का option मिल रहा है और यहां नीचे दोस्तों delete my account का option मिल रहा है अब आप delete करना चाहते हैं तो जिस number से भी आपने इस what's up account को बनाया है जिसको आप delete करना चाहते हैं वो number simply आपको यहां पर feel करना है ठीक है तो यहां पर वो number में दोस्तों भर देता हूं जिस number से मेरा account बना हुआ है मैंने यहां पर mobile number भर दिया है mobile number भरने के बाद दोस्तों आपको यहां simply बस delete my account पर click कर देना है जैसे ही आप यहां पर click करेंगे तो आपके सामने यहां पर दोस्तों एक reason पूछेगा कि आप अपना account delete करना क्यों चाहते हैं यहां पर यह देखे एक छोटा सा arrow दिखाई देगा यहां पर जब आप प्रेस करेंगे तो आपके सामने कई सारे option यहां पर आ जाएंगे यहां पर दोस्तों जैसे कि आप पढ़ भी सकते हो I am changing my device मैं अपना mobile बदल रहा हूँ यहां मैं अपना phone number बदल रहा हूँ यहां पर दोस्तों आपको कई सारे option मिल जाएंगे जो भी region आप देना चाहते हो दे सकते हो ठीक है तो यहां पर आप कोई भी region दे सकते हैं इसमें कोई problem नहीं है तो मैं यहां पर यह region दे देता हूँ यह दोस्तों इसके बारे में आप लिख भी सकते हो ठीक है यह optional है अगर लिखना चाहते हो लिख सकते हो नहीं लिखना चाहते हो नहीं लिखना चाहते हैं तो कोई problem नहीं फिर दोस्तों आपको यहां पर यह देखिए नीचे delete my account का option मिलेगा simply आपको यह किलिक कर देना है जैसे ही किलिक करेंगे आपके सामने फिर से एक page open होगा यहाँ पर लिखा होगा proceed to delete your account ठीक है यहाँ पर यह चेतावनी देगा कि एक बार फिर सोच लो कि आपका सभी data सभी photo जो भी है आपका इसमें वो सभी delete हो जाएंगे अगर आप दोस्तों delete करना चाहते हैं आप सेमत है तो आपको simply delete my account पर फिर से किलिक कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर किलिक करेंगे तो आपका whatsapp account हमेसा के लिए delete हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपना whatsapp account हमेसा के लिए delete कर सकते हैं तो आए ओप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करके चैनल को भी subscribe कर ले क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर ace mobile tips related videos देखने को मिलती हैं